बॉलिवुड की ड्रीम गर्ल हेमा मालिनी जो एक्टर्स के साथ सांसद भी है उनका ऐसा वेभार काफी अटपठा सा लगता है जी हाँ दोस्तों हेमा मालिनी का ये वीडियो काफी वाइरल हो रहा है जिसमें वो एक महिला के टच से इरिटेड होकर उसका हाथ हठाती हुई नजर आ रही है और तो और टेड़े मेड़े मोह बनाने लगती है इस वाइरल वीडियो को देखने के बाद हेमा मालिनी को उनके इस बरताव के लिए ट्रोल भी किया जा रहा है दरसल हेमा मालिनी भजन के रिलीज इवेंट के लिए सकौन टेमपल पहुँची थी इवेंट में अनूप जलोटा और नितिन मुकेश समेथ कई सिलिप्स शामिल हुए थे इवेंट में हेमा भजन गायक अनूप जलोटा के साथ तस्वीरें किलिक करवा रही थी कि तभी एक महिला हेमा मालिनी के साथ तस्वीर किलिक करवाने आ गई महिला हेमा मालिनी के करीब आई और उन्होंने कंधे पर हाथ रखने की कोशिश की इससे एक्ट्रस चिड़ गई और असहज होते हुए उनका हाथ हठाने लगी साथ ही उन्होंने कहा हाथ मत लगाओ हिमा का ऐसा बरताव अपने फैंस के प्रती देख एक यूजर ने लिखा आप ओडियन्स और फैंस की वजह से स्टार बनी है क्या गलत है अगर वो आपके साथ तस्वीर क्लिक करवाते हुए कंधे में हाथ रख दे ये खुद को क्या समझते हैं एक्टरस मलिश्का ने हिममालिनी के सपोर्ट में लिखाए लोगों को उनकी मरजी के खिलाब मत चूओ अगर वो कमफर्टेवल नहीं है तो नहीं है ये एटिडूड नहीं डिसेंसी और स्पेस है सिर्फ इसलिए कि हम किसी को स्क्रीन किसी तरह देखते हैं इसका मतलब ये नहीं कि वो रियल नहीं है जिने एक अंजान के बिना इजाज़त छूने से असहस महसूस हो वहीं दूसरे यूजर ने लिखा ये लोग कभी भी जमीन से जुड़ी हुई पर्सनल्टी नहीं थे ये बस स्क्रीन शो आफ करते हैं वहीं तीसरे यूजर ने कहा वोटिंग के टाइम पर तो गले मिलेंगे हाथ मिलेंगे वहीं एक महिला को समझाते हुई लिखा क्या जरूत है ऐसे गमंडी लोगों के साथ फोटो खिजवाने की एक का कहना है कि इतने बड़े लोग और उतने ही छोटे दिल जबकि अन्य ने लिखा जया बच्चन ने रूप लिया है हेमा जी का जया बच्चन से याद आया कि वो भी पेप्स और फैंस के साथ अपने रूड विहिवियर को लेकर मशूर है जिस वजह से जया जी को भी इंडस्ट्री की खडूस एकप्रस का टेग मिला हुआ है इसके लावा संजय दत भी इस लिस्ट में आते हैं जिनका उनके फैंस के प्रती ऐसा विभार काफी बार कैमरे में कैप्चर हुआ है जबकि करीना कपूर को भी लिस्ट में शामिल किया जाता है करीना भी कई बार अपने फैंस से चड़कर फोटो करवाती नज़र आई है वैसे तो करीना किसी को फोटो करवाने का मौका नहीं देती अपने साथ लेकिन जब कभी ऐसा मौका आभी जाता है तो वो टेड़ा मूँ बना लेती हैं जिस वजह से उन्हें अक्सर ट्रोल और खडूस एक्परस कहा जाता है वेल हेमा मालिनी के इस वीडियो को देखने के बाद आपका क्या वेचार है कॉमेंट बॉक्स में बताना न भूलें ऐसे ही और वीडियो के लिए आप नारी के पेज को यूट्यूब पर सब्सक्राइब फेस्बुक पर लाइक झाल कर मालिनी के रेचेपांस